तो चलिए फ्रेंड्स, लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए क्लास टेंथ वालों के लिए जितने भी छात्र सत्रह फरवरी को एग्जाम देने वाले हैं मैथमेटिक्स का, गणित का दोस्तों, तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तों 200 प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को जो आप सभी के एग्जाम्स में यहाँ से डायरेक्ट देखने को मिलेंगे। और जितने भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन मैं जितने भी बताने वाला हूँ दोस्तों आपको सारे के सारे मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। ये बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल मॉडल सेट का क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप लोगों को डायरेक्ट देखने को मिलेंगे बिना अंक चेंज किए हुए, ठीक है ना। तो एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है। जो भी छात्र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम लोग जैसी न्यू वीडियो लेकर आएंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और वीडियो को लाइक करके जरूर शेयर कर दीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक है दोस्तों, काफ़ी सारे क्वेश्चन को वहाँ पर अपलोड है, इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो वहाँ से। जाइए दोस्तों और प्रैक्टिस सेट कीजिए। चलो हम लोग दोस्तों एक एक क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आप सभी के एग्जाम्स में, यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आएंगे सेम टू सेम। चलिए दोस्तों एक से उन्नीस तक हम लोगों ने क्वेश्चन कर रखा था पिछले वीडियोज में, यहाँ से हम लोग बीस से आगे क्वेश्चन करेंगे। जो छात्र नहीं देखे हैं जाके जरूर देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि दो सौ प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, वो सारे सीरीज बाय सीरीज आ रहे हैं, पार्ट बाय पार्ट, ठीक है ना। एक वीडियोज में कवर करना मुश्किल है, काफ़ी सारे लंबे वीडियोज हो जाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे पार्ट बाय पार्ट आप लोगों के लिए वीडियोज लेकर आ रहे हैं दोस्तों। इसलिए एक भी वीडियोज को मिस मत करना। जितने भी छात्र चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि एक भी वीडियोज को आप लोग नहीं छूट पाओगे, है ना, छोड़ पाओगे, और आप लोग को नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। चलिए हम लोग दोस्तों यहाँ पे बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि समांतर श्रेणी मतलब ए पी अस्सी छिहत्तर बहत्तर अड़सठ डैश डैश का कौन सा पद जीरो है, मतलब ए पी का ये प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पे टी एन का वैल्यू जीरो दिया गया, मतलब अंतिम पद जीरो है। ए का मान कितना है, अस्सी है आपका। डी का मान मतलब कॉमन डिफरेंस छिहत्तर में से हम लोग अस्सी घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस फोर, है ना। तो हमको निकाल लेना है, एन का वैल्यू निकाल लिया हमको, तो टी एन बराबर क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D हो जाएगा। तो टी एन के जगह पे जीरो है, ए के जगह पे कितना है अस्सी प्लस एन निकालनी है तो N minus one into minus चार, इसको इस साइड लेकर आ जाएंगे तो माइनस अस्सी, इसको ये बट्टा में कर देंगे तो माइनस फोर दोस्तों, ये एन माइनस वन, तो ये कटाएंगे तो बीस होगा, बीस चौके अस्सी, तो एन माइनस वन बराबर ट्वेंटी, तो एन को इधर माइनस वन को इधर लेकर जाएंगे तो प्लस, तो एन का मान इक्कीस, तो मतलब इक्कीसवां पद जो है दोस्तों ये जीरो हो जाएगी अगर अस्सी से कोई संख्या यहाँ पे स्टार्ट होती है तो, ठीक है ना। ये समांतर श्रेणी का क्वेश्चन है, काफ़ी शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं। कहा गया दोस्तों कि यदि समांतर श्रेणी का सामान्य पद सिक्स माइनस फोर एन, देखिए इस प्रश्न में बहुत सारे छात्र फंसते हैं, इसका सर्वांतर क्या होगा, बहुत सारे छात्र कन्फ्यूजन में रहते हैं, यहाँ पे छः चार कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको करना क्या है ना, एन के जगह पे यहाँ पे एक से स्टार्ट करना, एक दो तीन, है ना, लेटेस्ट आपको दो यहाँ पे पद लेनी है, तो सिक्स माइनस चार गुने एक कितना होगा आपको, सिक्स में से चार गया दो होगा, फिर सिक्स माइनस चार गुने दो तो ये कितना होगा, सिक्स में से चार गया कितना, चार दूनी आठ, तो माइन यहाँ पे माइनस आठ में से छः गया तो माइनस दो, है ना। तो यहाँ पे हम लोग को क्या करना है दोस्तों, डी निकालनी है कॉमन डिफरेंस, है ना, तो माइनस टू फिर माइनस आपका यहाँ पे टू, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस माइनस फोर। देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी के यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा इक्कीस का सी। तो बहुत सारे छात्र यहाँ पे गलती कर सकते थे जब इस तरह के प्रश्न आएंगे, सिक्स माइनस फोर एन फिर टू माइनस फाइव एन, तो एन के जगह पे क्या करना है, गिनती की संख्या को ले लेना, एक से स्टार्ट होने वाली संख्या को, ठीक है, मान पुट करके घटा देना है दोस्तों, कॉमन डिफरेंस निकाल के। काफ़ी सिंपल प्रश्न था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहा गया है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन समांतर श्रेणी है, तो समांतर श्रेणी यहाँ पे देखनी है कि कौन सा है, मतलब किसका कॉमन डिफरेंस सेम है दोस्तों, उसी को हम लोग समांतर श्रेणी बोलते हैं। तो एक तीन नौ सत्ताईस नहीं होगा, ए ए स्क्वायर भी नहीं होगा दोस्तों, दो माइनस दो उसके बाद चार है, फिर माइनस छः माइनस, ये भी, ये तो कभी हो, होगा ही नहीं दोस्तों, क्यों ये हो सकता है ना ऑप्शन नंबर सी। तो बाईस को सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी, क्यों, क्योंकि हम लोग इसको थोड़ा सा हल कर देखो एक बटा two minus three by two जो आएगा दोस्तों वही माइनस वन बाई टू और माइनस वन बाई टू आएगा, क्योंकि इसमें से इसको घटाना फिर इसमें से इसको घटाना है तो आ जाएगा दोस्तों आपका कॉमन डिफरेंस। तो इसको अगर घटाते हैं तो ये कितना हो जाएगा, माइनस दो बटा दो, ये माइनस एक, क्या इसमें से घटाएंगे तो एक आएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा आपको बिल्कुल आएगा माइनस दो बटा दो, ये भी माइनस एक आ रहा है ना, इसको घटाओगे तो, तो माइनस एक और माइनस एक दोनों में कॉमन डिफरेंस सेम आया, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चलना है, निकाल सकते हो दोस्तों, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था। मूल बिंदु के नियामक है, मूल बिंदु किसको बोलते हैं दोस्तों, ओरिजिन सेंटर है ना, अगर इस तरह के यहाँ पे ये उसको हम लोग मूल बिंदु बोलते हैं, तो इसको जीरो कॉमा जीरो इसका नियामक होता है, मतलब निर्देशांक होता है, कोऑर्डिनेट्स। तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चलना है तेईस का। अगला प्रश्न, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सारे के सारे आप लोग को छपेंगे, ठीक है ना, सत्रह फरवरी को। तो जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके से जैसी न्यू वीडियोज लेकर आऊँगा नेक्स्ट पार्ट दोस्तों तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, है ना। और चाहिए दोस्तों अगर short type question, long type question तो आप जरूर कॉमेंट कीजिएगा। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि यदि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज पी क्यू आर तथा Q R upon B C बराबर दो बटा तीन तो एरिया त्रिभुज पी क्यू आर। देखिए जब भी इस तरह के प्रश्न है ना और समरूप बोला जाए दोस्तों, और ये भुजा का अनुपात है, क्या ये भुजा का अनुपात है ना, क्यू आर क्या होगा, भुजा होगा, साइड्स होगा दोस्तों। तो उस एरिया का जैसे ही हम लोग एरिया निकालेंगे तो इसका क्या करना, दो बटा तीन का स्क्वायर कर देना, यही एरिया निकल जाएगी। तो दो बटा तीन का स्क्वायर कितना, चार बटा नौ। देखते हैं किस ऑप्शन में है, तो चार बटा नौ ऑप्शन नंबर एक के साथ चल जाना हमको। काफ़ी सिंपल और इंपॉर्टेंट प्रश्न था दोस्तों, चौबीस का ए करेक्ट हो जाएगी। कहा गया पच्चीस नंबर में कि दी गई आकृति में x का मान ज्ञात करनी है, तो इसका मान हमको ज्ञात करना है। ये साठ है दोस्तों, ये पचास है, तो जल्दी से बता दो ये कितना होगा, सत्तर होगा ना, साठ पचास कितना, छः पाँच ग्यारह, एक सौ दस, एक सौ अस्सी में से सत्तर। जब ये सत्तर दोस्तों तो ये कितना बताओ, जब ये सत्तर तो ये भी क्या होगा सत्तर, शीर्षाभिमुख कौन से, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ चलना है। किसके साथ चलना है, ऑप्शन नंबर सी सत्तर डिग्री हो जाएगी। अगला प्रश्न कहा गया दोस्तों कि बिंदु आर जीरो कोमा सिक्स तथा एस आठ कोमा जीरो को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु के नियामक हैं। तो भाई मध्य बिंदु के नियामक क्या होगा दोस्तों, आठ, ये आठ और जीरो, जीरो प्लस आठ बाई टू, एक्स वाले एक्स को टर्म को जोड़ देंगे six plus zero by two, तो कितना होगा चार और तीन, चार कोमा तीन किस में है, ऑप्शन नंबर डी। ये मध्य बिंदु नियामक है ना, काफ़ी सिंपल। मान लो ये ए है बी है, इसका आर एस है दोस्तों, ठीक है ना। ये मान लो आपका आर है और ये एस है, इसका निर्देशांक जीरो कोमा सिक्स है और इसका निर्देशांक आठ कोमा जीरो है ना।
तो यहाँ पे हम लोग मध्य बिंदु निकाल देंगे कि काफ़ी सिंपल प्रश्न था, तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चलना है। कहा गया दोस्तों कि बिंदुओं चार कोमा सिक्स और आठ कोमा टू के बीच की दूरी क्या होगी। तो काफ़ी सिंपल है, है ना, ए और बी मान लेते हैं, ये चार कोमा सिक्स है, ये आठ कोमा टू है भाई। तो हम लोग दूरी सूत्र से जानते हैं ना, दूरी सूत्र से X two minus X one, तो एक्स टू कितना है, आठ में से चार गया प्लस दो में से छः गया है ना, तो आठ में से चार गया कितना, चार का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तो रूट अंडर बत्तीस, तो रूट अंडर बत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं दोस्तों, फोर रूट टू, तो सत्ताईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा फोर रूट टू इकाई, ठीक है। रूट अंडर बत्तीस को तोड़ोगे तो फोर रूट टू आएगा यहाँ पे। अब देखिए साइन स्क्वायर साठ डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर साठ डिग्री, क्योंकि sine square theta plus cos square theta कितना होता है एक, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी के साथ चल जाना है। आप मान भी पुट कर सकते हो दोस्तों, साइन स्क्वायर साठ डिग्री का मान कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस वन बटा टू का स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये तीन बटा चार प्लस एक बटा चार, देखो ना जोड़ किया कितना आएगा, चार बटा चार एक आएगा ना। इसलिए हम लोग यहाँ पे सूत्र जानते हैं sine square theta plus cos square theta बराबर वन। कहा गया उनतीस नंबर की यदि रैखिक समीकरणों का युग्म असंगत हो तो रेखाई होगी। जब संगत की बात हो रही है दोस्तों, है ना, एक संगत होता है एक असंगत होता है। जब संगत अगर मतलब युग्म हो दोस्तों संगत, तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रतिच्छेदी, है ना, क्या बोलते हैं दोस्तों, प्रतिच्छेदी या फिर संपाती। तो यहाँ पे हम लोग ऑप्शन नंबर डी के साथ चलेंगे उनतीस का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि बिंदु माइनस सिक्स माइनस किस पाद में, तो तृतीय पाद में दोनों निगेटिव, जब दोनों निगेटिव तो ये तृतीय पाद में बताया था ना, काफ़ी सिंपल प्रश्न है। चलिए थर्टी वन नंबर कहा गया है कि त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा क्यू आर को बिंदु एस तक इस प्रकार बढ़ाया गया है कि कोण पी आर एस बराबर एक सौ बीस डिग्री कोण क्यू पी आर, तो ये कोण पी क्यू आर बताइए, है ना। देख लेते हैं दोस्तों, ये मान लो कि त्रिभुज पी क्यू आर है, ठीक है ना, क्यू आर को एस तक बढ़ाया गया, ठीक है, इस प्रकार बढ़ाया गया है कि पी आर एस का मान एक सौ बीस डिग्री है, तो ये एक सौ बीस तो ये कितना साठ, क्यू पी आर है ना, क्यू पी आर इसका मान दिया तिरसठ, तो साठ तिरसठ कितना हो गया आपका, एक सौ अस्सी में से घटा दो तो कितना हो ये हो जाएगा आपको ना, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तेईस, fifty seven degree, option number इकतीस का करेक्ट हो जाएगी बी। अगला प्रश्न, यदि किसी त्रिभुज के कोण का समद्विभाजक विपरीत भुजा को समद्विभाजित करता है, यदि किसी त्रिभुज के कोण का समद्विभाजक विपरीत भुजा को समद्विभाजित करता है तो त्रिभुज जो होगा वो होगा समकोण त्रिभुज। क्या होगा दोस्तों, समकोण त्रिभुज। जब भी समद्विभाजक की बात आए तो ये 90 डिग्री का कोण बनेगा ना, तो समकोण त्रिभुज यहाँ पे लगाना है।
त्रिभुज में ए बी सी में डी समांतर बी सी है तो ए डी का मान ए डी बटा डी बी बराबर दो बटा तीन ए ई बटा सेम होगा दोस्तों, है ना। मान लेते हैं ये त्रिभुज ए बी सी है आपका और डी ई ए है, ठीक है ना। तो ए डी बटा डी बी तो ए ई बटा ई सी तो दो बटा तीन ही होगा, तो ऑप्शन नंबर थर्टी थ्री का बी करेक्ट हो जाएगी क्योंकि समानांतर था। थर्टी फोर नंबर, यदि त्रिभुज ए बी सी तथा ए बी तो ये समरूप होंगे। मान लो तो ये त्रिभुज ए बी सी है दोस्तों और ये त्रिभुज आपको डी ई एफ है, ठीक है। तो ए डी बटा डी ई मतलब ए डी ए हाँ ए बी बटा डी मतलब ये, हाँ चलिए, और बी सी बटा मतलब ये देखो एफ डी, बी सी बटा एफ डी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों ये आपको है ना कौन सा ये समरूप होंगे जब देखो ये भुजा जो दिया है दोस्तों बी सी बटा ये एफ डी के यहाँ पे अनुपात के रूप में है, तो थर्टी फोर में जो यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी दोस्तों वो आपको कोण बी का जो मान होगा ये कॉमन क्या क्या है ये और ये है ना, देखो ना इसमें और इसमें और इसमें इसमें है ना, तो ये कोण और ये कोण बीच वाला कोण, तो कोण बी बराबर कोण डी जो है यहाँ पे इक्वल होनी चाहिए समरूप होने के लिए। काफ़ी सिंपल है दोस्तों, पकड़ना है बस आप लोगों को, है ना। अगर यहाँ पे बी सी बटा ई एफ रहता तो ये कोण कोण बी बराबर कोण ई हो जाता है, तो ये गलती से भी मत लगाना क्योंकि यहाँ पे एफ डी लिखा हुआ था, ये वाला हो जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा चित्र बना के समझेंगे तो आप लोगों को आसानी होगी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखिए जैसे यहाँ पे ये प्रश्न है दोस्तों कि दी गई आकृति में क्या क्वेश्चन है, कि दी गई आकृति में थोड़ा पी क्यू ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है, ठीक है। पी क्यू जो है दोस्तों यहाँ पे ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श रेखा है। अच्छा, ओ क्यू का मान तीन सेंटीमीटर मतलब त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है और पी क्यू है चार सेंटीमीटर भाई, तो नहीं निकालोगे बताओ कितना सिंपल है। ये पाइथागोरस प्रमेय पे बन जाती है, आपको 90 डिग्री हो जाएगी दोस्तों। तो तीन चार पाँच ऑप्शन नंबर सी के साथ चलना है, पाइथागोरीय त्रिक हो जाएगी। तो पैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, कहा गया आपको एक्स अक्ष से बिंदु पी आठ बारह की दूरी। तो सिंपल हमको क्या करना है बताओ, एक्स अक्ष से बिंदु <coughs> एक्स अक्ष से बिंदु क्या हो जाएगा बताओ। जब भी एक्स अक्ष से बिंदु अगर पूछा जाए दोस्तों तो कन्फ्यूजन मत होना है। एक्स अक्ष से अगर बिंदु पूछा जाए तो वाई का मान बताना है तो बारह इकाई, अगर वाई अक्ष से पूछता ना वाई अक्ष से तो एक्स का मान बताते, ठीक है ना, इसलिए कन्फ्यूजन मत होना है, इसका मान आठ हो जाता। एक्स अक्ष से पूछा गया तो बारह, वाई अक्ष से पूछता तो आठ, ठीक है। एक्स अक्ष वाला पूछेगा तो वाई का मान बतानी है और वाई अक्ष वाला पूछेगा तो एक्स का मान बतानी। सिंपल था, थोड़ा सा समझना है। चलिए, वृत्त के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा और उस बिंदु से जाने वाली त्रिज्या के बीच का कोण कितना होता है, तो सिंपल है दोस्तों, तो 90 डिग्री होती है ना, तो 37 का ऑप्शन नंबर आपको सी हो जाएगा 90। अभी जस्ट हम लोगों ने पढ़ा है कि अगर कोई स्पर्श रेखा है दोस्तों मान लो तो ये है ना, और ये त्रिज्या, इस दोनों के बीच की 90 डिग्री कोण बनता है।
थर्टी एट नंबर है दोस्तों कि यदि दी गई आकृति में टी ई टी पी तथा टी क्यू दो स्पर्श रेखा है, चलिए ये और ये स्पर्श रेखा है, और को ओ केंद्र वाली इस प्रकार है कि कोण पी टी क्यू, कोण पी टी क्यू मतलब ये कोण है दोस्तों 50 डिग्री, तो कोण पी ओ क्यू ये बतानी है ना, कोण पी ओ क्यू। तो हम लोग को पता है दोस्तों यहाँ से जब आपको यहाँ से ये कोण जो आपको पता है ना 38 का, यहाँ पे देखिए क्या होता है आपको, ये त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है ना। जब ये आपको 50 डिग्री यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, तो हमको क्या करना है यहाँ पे कोण पी ओ क्यू मतलब इसका मान हमको निकालनी, इसका मान, ठीक है ना, इसका मान निकालनी है। तो इसका जो मान हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे वो हो जाएगा आपको 130 डिग्री के, क्या हो जाएगा 130 डिग्री निकाल सकते हैं दोस्तों यहाँ से आप। इसका, इस, इस कोण का मान और इस कोण का मान दोनों मिला के जो होता है तो वो 180 डिग्री के बराबर होता है, है ना। तो ये जबकि अकेला 50 है दोस्तों, तो 180 में से अगर 50 घटा देंगे तो 130 आएगा, जो इस कोण के बराबर हो जाएगा, ठीक है। जब भी पूछा जाएगा तो आपको यही करना है, ठीक है ना। ये कोण दिया रहेगा दोस्तों तो 180 में से इसको घटा देंगे, अगर ये दिया रहेगा तो 180 में से ये कोण निकाल लेंगे, ठीक है। काफ़ी सिंपल था, थोड़ा समझना है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि दिए गए समकोण त्रिभुज में पी क्यू आर में कोण पी आर क्यू बराबर थीटा है। चलिए पी आर क्यू बराबर थीटा है, ओके। उसके बाद पी क्यू का मान तीन सेंटीमीटर है। चलिए पी आर का मान सिक्स सेंटीमीटर और थीटा का मान नहीं निकालोगे बताओ। जब ये 90 डिग्री है तो ये कर्ण हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा दोस्तों, और ये आधार हो जाएगी। जब हमको लंब और कर्ण पता है तो साइन थीटा का मान डायरेक्ट लिखते हैं तीन बटा छः, तो एक बटा टू, तो साइन थीटा का मान कितना, साइन तीस डिग्री, तो साइन से साइन गया तो थीटा का मान तीस डिग्री। काफ़ी सिंपल प्रश्न था दोस्तों ये। ऑप्शन नंबर हमको ए के साथ चलना है, किसके साथ चलना है, ए के साथ। काफ़ी सिंपल है, साइन के रिलेशन में हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो का। यदि टेन ए का मान तीन बटा चार हो तो कॉस ए का मान है ना, पी बटा बी हो जाएगा ये, तो एच का मान पाँच हो जाएगा, तो कॉस ए का मान बी बटा पाँच, बी बटा मतलब एच, तो चार बटा ये पाँच। देखते हैं किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर बी के साथ चलना है। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे टोटल चालीस क्वेश्चन कर लिए हैं, एक से चालीस तक। टोटल दो सौ क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ दोस्तों, जो आप सभी के एग्जाम से लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे के वीडियो को पाने के लिए। चलिए दोस्तों हम लोग जल्द से जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।